आज कलीयोग में भक्त समाज के सामने गुरुओं का आमबार लगा हुआ है सही और सच्चे गुरु की पहचान करना बहुत बड़ा जटेश परसन बना हुआ है अकिर भक्त समाज कहिसे पहचाने, कौन गुरु जूठा है तथा कौन गुरु सच्चा है आलम कुछ ऐसा है कि भक्त समाज ही कनिफे जागा क्योंकि आए दिन टीवी चैनलों पर किसी ना किसी अधात्मी गुरु का परदाफास हो रहा है जिस कारण लोगों में गुरु शिश्य पुरंपरा से विश्वास उठने लगा है यह ऐसा ही है जैसे नो दुकानों से समान लेने वाला ग्राहक यडि ठगा जा चुका हो तो दस्वी दुकान पर चाहें कितना ही अच्छा और सही समान मिलता हो तो अभी समान लेने से पहले ग्राहक संकोच करता है यह यूँ कहें दुद का जला हुआ जाज को भी फुक फुक कर भीता है लेकिन बिडमना यह है कि हम कैसे पहचाने पूर्ण गुरु करता पूर्ण संत कौन है दोस्तों इसका बहुत ही छोटा और सरल सा उत्तर है कि जो गुरु पवित्र सास्तरों के अनुसार भक्ति करता और करवाता है वही पूर्ण गुरु है यजुर्वेदा धाय नमबर 40 सलोक 10 में कहा गया है कि कोई तो प्रमात्मा को निराकार यानि कभी ना जनम लेने वाला कोई आकार में जनम लेकर आने वाला कहते है वास्तों में उस प्रमात्मा की क्या आस देती है वो प्रमात्मा सागार है या नेराकार है जिसके बारे में पूर्ण ग्यानि संत यथात रूप में भिन-भिन रूप से परतेक्स ग्यान कराते है इसी प्रकाह सिर्मत भागवत गीता जी के अध्याय नमबर 4 के स्लोक 34 में कहा गया है कि ये भारत तो उस प्रमात्म ग्यान को तु तत्व दर्शी ग्यानी महत्मा के पास जाकर समझ उनको भली भांती डंडवत प्रणाम करने से उनकी सेवा करने से और कपट छोड़ कर सरलता प्रोक परशन करने से वे प्रमात्म तत्व को भली भांती जानने वाले ग्यानी महत्मा तुझे उस तत्व ग्यान का उपदेश करेंगे इस अंदर में आये जानते हैं जगत गुरु तद दर से संत्रांपल जी महराज के लिए जाते हैं। यार बहुत से स्यस्वी हो गए हैं तो उसने पुने विचार करना पड़ेगा क्योंकि उसको परमात्मा की अवशकता है। यदि उसका मारक गलत है तो आज भी ठीक किया जा सकता उसको। और यदि आज भी ठीक नहीं करेगा अपने अभी मानवस तो वो दूना दोसी होगा। वो इस कटेगरी का होगा कि जान बूद साची तजय करेज हूटते ने और ताकि स्वंकते पर वो सौपन भी ना दे। वो करत गनी विक्ती होगा चैवेश से गुरू बना बैठा है। जिसको यह पता लगया तिरा ग्यान गलत तिरा नाम गलत तेरी साधन गलत। और वो फिर भी हार मानने को स्विकार नहीं है। यानि फिर भी यह नहीं कहता है अपने शिस्तों को कि अभी मेरा मारक गलत है। तो वो करत गनी प्राणी बताया है उसके विसेम कहा है कि जानबूज साची तजय और करेज उठते ने और ताकि संगत्थे परभू सोपन में भी नहीं थे। इसे नाला एकादमी की तो सोपने में भी बैठनी हो नहीं थे इसके साथ। और जो उनके फसे बैठे हैं बहुली सर धालो अब उन्होंने स्वेम सोचना पड़ेगा। अगर वो गुरू होगा और बगवान की खोजम होगा तो पहले वो कहेगा अपने सेस्थों को क्योंकि जो दास ग्यान देता है सबसे पहले खटक उन गुरूं को लगती है। क्योंकि उनके विषय में बोला जा रहा है, कि उसका ग्यान गलत र दास सवामी पंत का ग्यान गलत, उनके नाम गलत, उनकी नाम गलत, उनकी भक्ती गलत, उनकाृत रास्त गलत और बितने भी दन्मा विश्णों मैश के पुजारिया, सारा मसुदानसु जी लिए, कुमार सुमेर ये इनका सारा मार गलत और ये तीन डेव की बक्ती करते हैं इन मजीव का मोक्स ने तो इनको सबसे पहले इस बात पर जोर देना चाहिए, ये क्यों कह रहे है, राम पाल दासु इसका उदेश्य क्या है, कमसे कम उदेश्य जानकर हमारे सद्गरंथों को लिटरेचर को पढ़ें ये संद, दास की उनसे वी नमर पराथना है, उनका भी जीवरक्सा होगी, उनके उनको संत मान के, संत वही होता है, जिसके पास पूर्न ग्यान हो, और साद ना ठीक है, नहीं तो भगत नहीं है, ना वो गुरू है, वो तेक अपना जीवन नास कर रहे हैं, तो उनसे दास, उनके हित के लिए कह रहा है, जैसे कोई रस्ते में जा रहा है, और काफी लंबे स पर पर पहुंच गया, और वहां उसको कोई टोक रहा है, कहां जा रहे हो वई, तो उस सथान का नाम बताते हैं, और वहां कोई विक्ती खड़ा हो, वो कहता है, यह रस्ता ठीक नहीं आपका, आप बहुत गल्ट जा रहे हो, तो उस विक्ती को क्या करना चाहिए, एक, दो, तो चैर और से सलह लेनी चाहिए, भी शत्समुच में जा रहा हो, यह मारक ठीक है के नहीं, और उसके साथ जगड़न लग जा के तू को बोल रहा है मेरे मारक को गलत, तो उने कैसे बता दिया गलत, तो यह बुधी मान का काम नहीं, यह तो महां नीच विक्ती करता है, ऐसा बहार, कोई कहता है कि तेरा रस्ता ठीक नहीं, तो उसना धन्यवाद करना चीए उसका, और सोचना चीए भी बता कैसे गलत जा रहा हूँ, मेरा विश्वास दरड़ कर के मैं गलत जा रहा हूँ, तो और नीच मैप हमारे पास है, उस नकसे को, उस मान टीतर को सामने दर ले और वही तू यहाँ खड़ा है, यह शहर है, और आप जा रहे हो दिल्ली, और आप इसार से चलके आगे सिरसा, यह सिरसा यहाँ पर है, और दिल्ली इधर है, तो फिर उसने पूर्ण विचार करना चीए, तो हमारे तो सदगरंत है, यह हमारा मान चीतर है, यह हमारा जो संत हमारे सद्ट गरंतों के विर्द बताते हैं और विर्द जा रहे हैं और अपने बगतों को ले जा रहे हैं उनके लिए दास परात न करा कि आप सास्त्रवीदी ताकर मनमानः आजन करे और करवा कै अपना जीवन नास करे हो और आपके आस्री तिन भूले सर्दालों के जीवन को नास करके उनका बाहर अपने सिर पर धरकर पाप के भागी बन रहे हैं दास उनको इतना सत्रक करना चाहता है कि कुछ संबलो और विचार करो ये मैप तुम्हें नहीं देखने आते हैं तो दास ने कती कलीर कर रहा है इन सत्रक गरंथों को दास ने कती निसक्रश निका लेका पुट्ट सच्संक कर रहे इनको संत भी सुने उनके चेले भी सुने अगर उनके समझ में आव तो ग्रहन करें ना कोई जोर्द बरसी नहीं वैसे ही किसी के साथ जगड़ा कर लेते हैं तुमने ऐसे गल्द क्यों कह दिया पहले देखो गल्द क्यों कहा तो ये तो एक सबग्ड़ा एक नेक विक्ती के लक्षम और एक बेमतलब उसको सचा रास्ता दिखावे उसके भले में कहर उसके साथ जगड़ा करता है तो कहते हैं कहे भली मानने बुरी और यही परिक्षा नीच नीच आदमी की यही परिक्षा होती है कि उसके भले की कहेंगे तो उसको हानी करता है कबीर साब कहते हैं कि साच कहों तो जग नीमन और जोठ़ा जग पतियासी अगर साच कहों तो जग नीमान तैंग जोठों की बात पर विश्वास किये बैठे हैं कहते नोमन सूत उड़ जिया ये रिशी रहे जखमार और सत्गुरु यानि तत्वदर्शी संत इसा सुड़ जादे उड़ जान दूजी बार अब इसा सुल जादिया है इस कलियोग मैं योड़ सकता भी हो अब ये थोड़े से दन में ये ट्यां ट्यां करने वाले हैं अब रोधी शर्पटक का बैठ जाएंगे जनता है न बोलन नहीं देगा बच्चा बच्चा भी अक बस दो पो जाओ बते रेजन शुन ली तुमारी कि अब बु抗वाद सामें परमान दिखा रहा है तास ने तगड़ा पड़ा लिया पैर येस सचाय को आपर लाने के लिए उत्ये वड़ चाण। तो पुछ आकर छोड़ूँगा, चाहे कुछ भी भी बितो मेरे साथ। तो पुन्यात्माओं परमात्मा कहते हैं कि जो सत्थ साधना नहीं करते हैं, मन माना आचन करते हैं, हमारे सत्दगरंथ बताते हैं, उनको कोई लाब नहीं होता, तो पुन्यात्माओं इसे बचना चाहते हो, सत्थ भक्ती करना चाहते हो, तो इस दास के पास वो यथार्थ भक्ती है, वेदो अनुकूल, सास्त्रों अनुकूल, सद्गरतों के अनुकूल अपना कल्यान कराओ और जीवन सफल बनाओ, सथ साहिए। दोस्तों 84 लाग योनियों में पशू पक्सी, कुत्ता, गधा, स्वर आदी के कष्ट भोगने के बाद एक बार अनुमोल मानो शरीर मौक्ष प्राप्ति हेतु मिलता है। अनुकर रोग को काटने वाला वैद होता है, जिदि एक वैद से हमारा रोग कड़ता नहीं, तो हमें ऐसे डॉक्टर या वैद के पास जाने में संकोच नहीं करना चाहिए, जिससे हमारा जानलेवा रोग ठीक हो सकता है। कबिर साहिब जी कहते हैं कि जब तक गुरू मिलेना साचा तक गुरू करो दस पाचा। दोस्तों आप खुद विचार करें, कहीं कोई अज्यानी और नगले गुरू आपके इस अनमोल मानुजीवन के साथ खिलवार तो नहीं कर रहा है। मानुजीवन के कल्यानार्थ संपुन अध्धात्मिक ज्यान के रहशों को जानने के लिए अवस्य पढ़े। जगत गुरू तप्रदर्शी संसरामपार जी महरार त्वारा लिखित पकत्र पुस्त के ज्यान गंगा, जीने कीरा, गीता तिरग्यान अम्रित, अंध्शधा भक्ती, खत्राय जान, बिलकुल निशल्क मंगाई, अपना नाम पूरा पता हमें वाट्सेप करें। हमारा नमबर है 7496-801-825 जगत गुरू तप्रदर्शी संसरामपार जी महराज के मंगल प्रवचर अप्रतिदिन सोलिए।